जय हिंद फ्रेंड, class 10th के सभी छात्रों को जय हिंद। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों की हिंदी की परीक्षा यानी कि बोर्ड की परीक्षा 22 फरवरी को आपका हिंदी का पेपर है। तो यहाँ पर हमारा सबसे बड़ा टारगेट है कि हमें अपने पूरे पूरे बहुविकल्पीय प्रश्न कैसे सही करने हैं। तो यहाँ पर हम आज आप लोगों के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट एमसीक्यू लाए हैं। तो यहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ आज हम 90 एमसीक्यू कराएंगे जो कि आपकी परीक्षा के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं। यहाँ पर आपको अगर आप 90 एमसीक्यू तैयार कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको पूरे पूरे 20 नंबर 101% तैयार हो जाएंगे। इसी, इससे बाहर आपके और कोई क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। ये मैंने स्वयं क्वेश्चन लिखे हैं आप लोगों के लिए, ताकि हमारे सभी छात्र इस एमसीक्यू को तैयार कर लें और वह पूरे पूरे 20 नंबर को प्राप्त करें। तो यहाँ पर आज हम आप लोगों के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट एमसीक्यू स्टार्ट करने जा रहे हैं। वीडियो को पूरा देखेंगे और अपने सभी फ्रेंडों को शेयर भी करेंगे। लाइक करना तो बिल्कुल नहीं भूलेंगे। तो आज हमारा पहला क्वेश्चन यहाँ पर है, प्रकृति का सुकुमार कवि है। यहाँ पर हमारा राइट आंसर क्या होगा? सुमित्रा नंदन पंत। यहाँ पर मैंने आंसर भी लिख दिया आप लोगों के लिए, सुमित्रा नंदन पंत। अगर आपको ये किसी को यहाँ पर पीडीएफ चाहिए तो मुझे वो इस नंबर पर, इस नंबर पर यहाँ पर वो मुझे व्हाट्सएप मैसेज करेगा, उसको मात्र फिफ्टीन रुपये में ये प्रोवाइड करा दी जाएगी। इस नंबर पर करेंगे मैसेज, आपको इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज करना है जी, आपको फिफ्टीन रुपये में पूरी पूरी पीडीएफ मिल जाएगी। इसमें मैंने मोस्ट इम्पॉर्टेंट एमसीक्यू हिंदी के लिए रखे हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा है, चिदम्बरा के रचयिता कौन है? तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर क्या होगा? सुमित्रा नंदन पंत, यानी कि ऑप्शन नंबर का वाला हमारा बिल्कुल सही जवाब होगा। इसके बाद प्रश्न नंबर थ्री यहाँ पर कह रहा है, चिंतामणि निबंध संग्रह के लेखक हैं। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल, यानी कि ऑप्शन नंबर ग वाला हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार यहाँ पर कह रहा है कि आधुनिक युग की मीरा किसे कहा जाता है? तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा महादेवी वर्मा को कहा जाता है। इसके बाद हमारा next question, question number five, question number five, ठूठा आम किसकी रचना है? यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय, यानी कि ऑप्शन नंबर हमारा का वाला बिल्कुल सही जवाब होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स, घुमक्कड़ शास्त्र के लेखक हैं। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा राहुल सांकृत्यायन, यानी कि ऑप्शन नंबर ख वाला हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सात यहाँ पर कह रहा है झलमला कहानी के कहानीकार कौन हैं? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा पदुमलाल पुन्ना लाल बख्शी। ऑप्शन नंबर गा वाला हमारा करेक्ट आंसर होगा। यहाँ पर आपको सटीकता से मैंने लिख भी दिया है ताकि हमारे सभी छात्रों को जल्दी से याद हो जाए। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप मुझे इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज करेंगे। यहाँ पर आपको ये पीडीएफ ओनली फिफ्टीन रुपी में प्रोवाइड करा दी जाएगी। इसके बाद question number eight, question number eight यहाँ पर कह रहा है अजंता पुरातत्व संबंधी लेख के रचनाकार कौन है? तो ये हमारी रचना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये सभी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनको सभी को आपको पढ़ना होगा। ये मैंने आप लोगों के स्पेशली लिखे हैं। तो यहाँ पर इसका हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा? Doctor Bhagwat Sharan Upadhyay, option number का वाला हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन, विश्व साहित्य की रूपरेखा आलोचना कृति के लेखक, मतलब यहाँ पर विश्व साहित्य रूपरेखा आलोचना की कृति के लेखक। यहाँ पर ये क्वेश्चन हमारा रिपीट हुआ है, अगला बार आपको कहीं मिल जाएगा लिखा हुआ। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन को हम लोग अभी पॉज कर रहे हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number ten, question number ten यहाँ पर कह रहा है कि पानी में चंदा और चांद पर आदमी के लेखक। तो यहाँ पर हमारे लेखक कौन है? जयप्रकाश भारती। ऑप्शन नंबर का वाला हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद question number eleven, question number eleven यहाँ पर कह रहा है कि वर्ष की गुड़िया के रचनाकार कौन है? यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा जयप्रकाश भारती। कौन होगा? जयप्रकाश भारती। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, संचारी भावों की संख्या कितनी है? कितनी हमारी है? तैंतीस। कितनी है? तैंतीस हमारी संचारी भावों की संख्या है। इसके बाद question number thirteen, question number thirteen, करुण रस का स्थायी भाव क्या है? क्या है? शोक हमारा करुण रस का स्थायी भाव है। इसके बाद question number fourteen, question number fourteen कह रहा है कि चरण कमल बंदव हरिराई में कौन सा अलंकार है? यहाँ पर हमारा कौन सा अलंकार होगा? रूपक अलंकार। कौन सा? रूपक अलंकार। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, कलकत्ता से पिकिंग यात्रा व्रत के लेखक। यहाँ पर आपको क्वेश्चन अभी नहीं करना है, इसका आंसर आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है कि इसके लेखक कौन है, कलकत्ता से पिकिंग तक के लेखक कौन हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, कुछ बिखरे पन्ने, कुछ बिखरे पन्ने की विधा कौन सी है? की विधा यहाँ पर की विधा की रचना है। यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा? निबंध संग्रह यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद हमारा next question, question number seventeen, question number seventeen, Saraswati Patrika के संपादक कौन है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा? आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी हमारा इसका करेक्ट आंसर होगा।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर एटीन, नागरिकी नागरी प्रचारी सभा के संस्थापक कौन थे? यहाँ पर कौन थे? पुरुषोत्तम दास टंडन, यानी कि ऑप्शन नंबर हमारा का वाला बिल्कुल सही होगा। इसके बाद question number nineteen, question number nineteen यहाँ पर कह रहा है एकांकी संग्रह, एकांकी का सम्राट किसे कहा जाता है? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा? डॉक्टर रामकुमार वर्मा को। किसे कहा जाता है? डॉक्टर रामकुमार वर्मा को। इसके बाद question number twenty, question number twenty यहाँ पर कह रहा है कि हिंदी साहित्य की प्रथम कहानी कौन है? यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा? इंदुमती। उसके लेखक कौन है? किशोरी लाल गोस्वामी, किशोरी लाल गोस्वामी। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर ग वाला बिल्कुल सही जवाब होगा। इसके बाद question number twenty, question number twenty one, question number twenty one यहाँ पर कह रहा है कि हिंदी खड़ी बोली गद्य की प्रथम रचना कौन सी है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा? चंद बंद चंद छंद बरन की महिमा, यानी कि ऑप्शन नंबर का वाला सही है। इसके लेखक कौन है? कवि गंग। लेखक कौन है? कवि गंग। इसके बाद question number twenty two, question number twenty two यहाँ पर कह रहा है कि आनंद कादम्बनी के पत्रिका के संपादक कौन है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा बद्री नारायण चौधरी प्रेम धन। तो ये हमारा इसका करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, हिंदी सा हिंदी का प्रथम उपन्यास यहाँ पर कौन है? तो यहाँ पर हिंदी का प्रथम उपन्यास है, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? परीक्षा गुरु। इसके लेखक कौन है? श्री निवास दास जी हमारे इसके लेखक हैं। यहाँ पर मैंने लिख भी दिया है ताकि हमारे सभी छात्रों को कोई कंफ्यूजन ना पैदा हो। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर यहाँ पर कह रहा है ठलुआ क्लब निबंध के रचनाकार कौन है? तो इसका आंसर हमारा करेक्ट क्या होगा? गुलाब राय। क्या होगा? गुलाब राय। हाँ, यहाँ पर हमारा इसका करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद question number twenty five, question number twenty five यहाँ कह रहा है अपनी खबर, अपनी खबर किस विधा की रचना है? यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा आत्मकथा। क्या होगा? आत्मकथा, इसका हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद question number twenty six, question number twenty six यहाँ पर कह रहा है कि नीड़ का निर्माण आत्मकथा किसकी रचना है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रचना है, तो इसके लेखक हमारे कौन है? हरिवंश राय बच्चन। कौन है? हरिवंश राय बच्चन। इसके बाद क्वेश्चन नंबर हमारा ट्वेंटी सेवन, झूठा सच, झूठा सच लेखक हमारे इसके कौन है? यशपाल। किस विधा की रचना है? तो हमारी किस विधा की रचना है? ये हमारी है उपन्यास। किसकी है? उपन्यास। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, भूले बिसरे चित्र उपन्यास के लेखक मतलब कौन है? पहली बात तो ये भूले बिसरे हमारी विधा क्या है? उपन्यास है, और इसके लेखक कौन है? तो यहाँ पर हमारे लेखक कौन है? भगवती, भगवती जी। कौन है? यहाँ पर ऑप्शन नंबर घा वाला हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, भगवती वर्मा।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर हमारा होगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, सी सा सी सम सरिस किस अलंकार के वाचक शब्द हैं? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा उपमा अलंकार। क्या होगा? उपमा अलंकार। इसके बाद question number thirty, thirty question यहाँ पर कह रहा है किस छंद से पहले तथा तीसरे चरणों में ग्यारह ग्यारह मात्राएं तथा दूसरे एवं चौथे चरणों में तेरह तेरह मात्राएं पाई जाती हैं। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा सोरठा। क्या होगा? सोरठा यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, अध्यक्ष में कौन सा उपसर्ग है? तो अध्यक्ष में हमारा कौन सा उपसर्ग है? अधि। कौन सा है? अधि। इसके बाद क्वेश्चन नंबर हमारा thirty two, question number thirty two यहाँ पर कह रहा है कि पाणिपाद में कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा द्वंद्व समास। कौन सा? द्वंद्व समास। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, अनल किस अनल किस पर्यायवाची का शब्द है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा? यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा? यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा अग्नि। क्या होगा? अग्नि। इसके बाद क्वेश्चन नंबर हमारा thirty four, question number thirty four यहाँ पर हमारा इत्यादि का संधि विच्छेद है। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर का इति प्लस आदि। किस प्रकार की संधि है? यण संधि है। तो ये मैंने सारा कुछ लिख लिख रखा है ताकि हमारे सभी छात्र इसको अच्छी तरीके से तैयार कर लें। इसके बाद question number thirty five, question number thirty five यहाँ कह रहा है कि नदी नाम में विभक्ति वचन है। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा षष्ठी विभक्ति एक वचन, यानी कि ऑप्शन नंबर का वाला हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स यहाँ पर कह रहा है प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना हुई, तो कब हुई थी? सन 1936 में। कब हुई थी? सन 1936 में। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, कठिनाई शब्द में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा आई। क्या होगा? आई। इसके बाद question number thirty eight, question number thirty eight यहाँ पर कह रहा है कि अष्टकोण में कौन सा समास है? तो यहाँ पर हमारा पहला सब संख्यावाची है, तो यहाँ पर हमारा कौन सा समास होगा? यहाँ पर हमारा होगा द्विगु समास, यानी कि ऑप्शन नंबर ख वाला हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद question number thirty nine, question number thirty nine यहाँ पर कह रहा है कि फलाय शब्द की विभक्ति और वचन बताइए। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर का चतुर्थी विभक्ति एक वचन, यानी कि ऑप्शन नंबर का वाला हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद question number forty, question number forty यहाँ पर कह रहा है कि दोहा का उल्टा होता है। दोहा का उल्टा क्या होता है? सोरठा। क्या होता है? सोरठा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दोहा का उल्टा क्या होता है? सोरठा।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 41 कह रहा है कि श्रृंगार रस मंडन के रचनाकार कौन है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर है गोस्वामी विठ गोस्वामी विठलनाथ जी, यानी कि ऑप्शन नंबर खा वाला हमारा करेक्ट आंसर है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 42, चौरासी वैष्णव वन की वार्ता के लेखक हैं। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा गोकुलनाथ। क्या होगा? गोकुलनाथ हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर हमारा 43, क्वेश्चन नंबर 43 यहाँ पर कह रहा है शुल्क युग की समय सीमा है। यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा 1919 से सन 1948 ईस्वी तक, यानी कि ऑप्शन नंबर का वाला हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद question number 44, question number 44 यहाँ पर कह रहा है कि निम्न में से कौन सी पत्रिका शुल्क युग की है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा हंस पत्रिका हमारी शुल्क युग की है। इसके बाद question number 45, question number 45 यहाँ पर कह रहा है प्रत्येक शब्द का संधि विच्छेद करना है। तो इसका संधि विच्छेद क्या होगा? प्रति प्लस एक। क्या होगा? प्रति प्लस एक। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 46 यहाँ पर कह रहा है नदी के पंचमी विभक्ति द्विवचन का रूप होगा। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा नदीभ्याम। क्या होगा? नदीभ्याम हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 47 यहाँ पर है पठामी शब्द, पठामी शब्द किस धातु एवं लकार का है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर लट लंकार, लट लकार उत्तम पुरुष एक वचन, यानी कि ऑप्शन नंबर गा वाला हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद question number 48, question number 48 यहाँ पर कह रहा है कि कलम का सिपाही जीवनी के लेखक कौन है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा अमृत राय। कौन सा होगा करेक्ट आंसर? क्या होगा? अमृत राय। क्या होगा? अमृत राय। इसके बाद question number 49, question number 49 यहाँ पर कह रहा है कि यद्यपि संधि का संधि विच्छेद है, तो ये हमारा संधि विच्छेद क्या होगा? यदि प्लस अपि। क्या होगा? यदि प्लस अपि। ये किस प्रकार की संधि होगी? यण संधि। किस प्रकार की संधि होगी? यण संधि होगी। इसके बाद question number 50, question number 50 यहाँ पर कह रहा है कि यथासंभव में कौन सा समास है? यहाँ पर कह रहा है कि यथासंभव में कौन सा समास है? तो यहाँ पर हमारा कौन सा समास है? अव्ययीभाव समास। कौन सा है? अव्ययीभाव समास। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 51, प्रत्यय लगाए जाते हैं। तो प्रत्यय वाक्य के अंत में लगाए जाते हैं, शब्द के प्रारंभ में, मध्य में कहाँ लगाए जाते हैं? ये हमारे कहाँ लगाए जाते हैं? शब्द के अंत में। कहाँ लगाए जाते हैं? शब्द के अंत में। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 52, मति शब्द का तृतीया विभक्ति बहुवचन रूप है। यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा? मतिभ्या, यानी कि ऑप्शन नंबर गा वाला हमारा करेक्ट आंसर होगा।
इसके बाद question number fifty three, question number fifty three यहाँ पर कह रहा है कि पट धातु का अपठा रूप किस लकार पुरुष एवं वचन का है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा लंग लकार मध्यम पुरुष एक वचन, यानी कि ऑप्शन नंबर खा वाला हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 54, सनसनाहट में कौन सा प्रत्यय है? यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा आहट। क्या होगा? आहट। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 54, मुख मयंक मुख मयंक सम मंजू मनोहर में कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर का, यानी कि उपमा अलंकार। कौन सा अलंकार? उपमा अलंकार। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 55, अलंकार शब्द का शाब्दिक अर्थ है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका शाब्दिक अर्थ क्या है? आभूषण। क्या है? आभूषण। यहाँ पर हमारा इसका करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 56, किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हुआ है उपकार। उपकार में उपसर्ग का प्रत्यय हुआ है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 57, कृत प्रत्यय किन शब्दों के साथ जुड़ते हैं? कृत प्रत्यय किन शब्दों के साथ जुड़ते हैं? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा क्रिया। क्या होगा? क्रिया। इसके बाद next question, question number 58, जो शब्द जो शब्द के अंत में जुड़कर उसके अर्थ को परिवर्तन कर देते हैं उसे क्या कहते हैं? उसको क्या कहते हैं? प्रत्यय। क्या कहते हैं? उसको हम प्रत्यय कहते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 59, क्वेश्चन 15 यहाँ पर कह रहा है कि कर्मवीर भरत खंड काव्य के रचयिता हैं। तो यहाँ पर कौन है? लक्ष्मी शंकर मिश्र निशंक। यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर गा वाला बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन होगा। इसके बाद question number sixty, question number sixty यहाँ पर कह रहा है कि कर्मवीर भरत खंड काव्य में कुल कितने सर्ग हैं? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कितने सर्ग हैं? हमारे छह सर्ग हैं। कितने सर्ग हैं? छह सर्ग हैं। इसके बाद next question, question number sixty one, Prem Vatika के रचनाकार कौन है? यहाँ पर हमारे प्रेम वाटिका के रचनाकार कौन है? रहीम। कौन है? यहाँ पर हमारे रचनाकार कौन? नहीं, रहीम नहीं, कौन होंगे? रसखान। कौन है? रसखान यहाँ पर हमारे उसके रचनाकार हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 62, श्री कृष्ण गीतावली के रचनाकार हैं। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा तुलसीदास। क्या होगा? तुलसीदास हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 63 यहाँ पर कह रहा है कि आंगन के आर पार द्वार के रचयिता कौन है? यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा अज्ञेय जी। कौन है? अज्ञेय जी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 64, बिहारी लाल किस काल के कवि हैं? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा रीति काल के कवि हैं। किस काल के कवि हैं? रीति काल के कवि हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 65, चिदम्बरा ज्ञानपीठ पुरस्कार से पुरस्कृत के लेखक कौन हैं? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा सुमित्रा नंदन पंत। तो यहाँ पर आपके दो क्वेश्चन हो गए हैं कि ज्ञानपीठ पुरस्कार किसको दिया गया है, किसे दिया गया है? सुमित्रा नंदन पंत जी को दिया गया है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 66, कामायनी महाकाव्य सर्ग पंद्रह किसकी रचना है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा जयशंकर प्रसाद। क्या होगा? जयशंकर प्रसाद। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 67, साहित्य लहरी के रचयिता हैं। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा सूरदास। क्या होगा? सूरदास हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद question number 68, question number 68 यहाँ पर कह रहा है कि हल्दी घाटी किसकी रचना है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा श्याम नारायण पांडे। क्या होगा? श्याम नारायण पांडे। हल्दी घाटी काफ़ी इंपॉर्टेंट रचना है, इसको आपको ध्यान रखना है। इसके बाद question number 69, question number 69 यहाँ पर कह रहा है कि एक भारतीय आत्मा किसे कहा जाता है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा माखनलाल चतुर्वेदी जी को कहा जाता है। इसके बाद next question, question number 70, Bharat Bharatiya के रचनाकार कौन है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा मैथिली शरण गुप्त। कौन होगा? मैथिली शरण गुप्त। इसके बाद next question, question number 71, निम्नलिखित में से कौन कवि राष्ट्र कवि हैं? यहाँ पर ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से कवि राष्ट्र कवि हैं? तो यहाँ पर आंसर क्या होगा? मैथिली शरण गुप्त हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 70 यहाँ पर कह रहा है कि लोकायतन महाकाव्य के रचयिता कौन है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा सुमित्रा नंदन पंत। क्या होगा? सुमित्रा नंदन पंत हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 73, कला और बूढ़ा चांद किसकी रचना है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा सुमित्रा नंदन पंत, यानी कि ऑप्शन नंबर का वाला हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद question number 74, question number 74 यहाँ पर कह रहा है कि अनामिका कुकुरमुत्ता के रचयिता कौन है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। क्या होगा? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। इसके बाद next question, question number 75, Priya Prabhas सर्ग सत्रह महाकाव्य के रचयिता हैं। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर गा वाला हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद next question, question number 76 यहाँ पर कह रहा है कि हरिवंश राय बच्चन, हरिवंश राय बच्चन की निम्न में से कौन सी रचना नहीं है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा पंचवटी जो है वो हमारी हरिवंश राय बच्चन जी की रचना नहीं है। मधुशाला, मधुकलश, निशा निमंत्रण, ये हमारी सभी हरिवंश राय जी की बच्चन की रचनाएं हैं। तो यहाँ पर इनको आपको सभी को ध्यान रखना होगा।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर हमारा सेवेंटी सेवन, राष्ट्रीय सांस्कृतिक चेतना का कवि किसे कहा जाता है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर का रामधारी सिंह दिनकर। इस क्वेश्चन को फिर से एक बार पढ़ लीजिए, राष्ट्रीय सांस्कृतिक चेतना का कवि किसे कहा जाता है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा रामधारी सिंह दिनकर। क्या होगा? रामधारी सिंह दिनकर। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट, निम्न रचनाओं में से कौन सी रचना दिनकर जी दिनकर की नहीं है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा युगधारा। युगधारा की रचना नहीं। आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि युगधारा किस कवि की रचना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर हमारा seventy nine, question number seventy nine कह रहा है कि आधुनिक युग का तुलसी मैथिली शरण गुप्त की कौन सी रचना नहीं है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा रसकलश। क्या होगा? रसकलश। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर हमारा है एट्टी, क्वेश्चन एट्टी यहाँ पर कह रहा है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध कवि संग्रह कौन सी रचना नहीं है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा रस कलश और बाकी सभी रचनाएं हमारी अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की ये सभी रचनाएं हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर हमारा सेवेंटी नाइन कह रहा है कि हिंदी में आधुनिकता और पुनर्जागरण का प्रवर्तक का पितामह किसे कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है? भारतेंदु हरिश्चंद्र को। किसे कहा जाता है? भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट्टी टू यहाँ पर कह रहा है कि बरवै नायिका भेद के रचन, रचनाकार कौन है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा? रहीम दास जी। कौन है? रहीम, अब्दुल रहीम खान खाना यहाँ पर इनका पूरा नाम है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर हमारा एट्टी थ्री यहाँ पर कह रहा है कि निम्न रचनाओं में से रसखान की रचना नहीं है। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा राग सोरठा। क्या होगा? राग सोरठा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट्टी फोर यहाँ पर कह रहा है कि सूर सागर में कितने स्कंद हैं? तो कितने स्कंद हैं? बारह स्कंद हैं। कितने स्कंद हैं? बारह। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट्टी फाइव, कठिन कठिन काव्य का प्रेत किसे कहा जाता है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा केशव दास जी को कहा जाता है। इसके बाद question number eighty six, question number eighty six यहाँ पर कह रहा है कि रामचंद्रिका तथा कवि प्रिया के रचयिता हैं। तो यहाँ पर हमारा इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर खा, यहाँ पर केशव दास का आंसर क्या होगा? केशव दास। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट्टी सेवन, किस कवि की भाषा पंचमेल खिचड़ी तथा छदुकड़ी है? तो यहाँ पर हमारा इसका करेक्ट आंसर होगा कबीर दास। क्या होगा? कबीर दास। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट्टी एट, भाषा का डिक्टेटर किस कवि को कहा जाता है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा कबीर दास। क्या होगा? कबीर दास। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट्टी नाइन, पृथ्वीराज रासो के रचयिता कौन है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा चंदवर दाई, यानी कि ऑप्शन नंबर का वाला हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 90, क्वेश्चन नंबर 90 यहाँ पर कह रहा है हिंदी का प्रथम कवि किसे कहा जाता है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा सरफ्फा को हिंदी का प्रथम कवि कहा जाता है। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा? सरफ्फा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 91 यहाँ पर कह रहा है कि हिंदी काव्य का स्वर्ग स्वर्ग स्वर्ण युग किस काल को कहा जाता है? हिंदी काव्य का स्वर्ण युग किस काल को कहा जाता है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा भक्ति काल। किसे कहा जाता है? भक्ति काल। बस आपको इतने ही क्वेश्चन तैयार करने हैं एमसीक्यू में। ये आपके क्वेश्चन आपकी बोर्ड परीक्षा में हंड्रेड वन परसेंट फंसेंगे, इस बात की हम हंड्रेड परसेंट गारंटी लेते हैं। ये मैंने क्वेश्चन खुद से लिखे हैं आप सभी लोगों के लिए, ताकि हमारे सभी छात्र इसको पढ़ सकें और एक अच्छी सी तैयारी कर सकें। जय हिंद दोस्तों, फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक कि आप सभी लोगों को जय हिंद।